नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने एक सीरीज चल रही है चार्ट पे चर्चा, तो चार्ट पे हम चर्चा करने जाएंगे आज finolex industry लिमिटेड के बारे में। finolex industry लिमिटेड के चार्ट पे चर्चा करने से पहले हम थोड़ा ओवरव्यू करता हूं आपका। देखिए यूक्रेन और रशिया के बीच में जो वॉर की स्थिति बनी है, वॉर हुआ नहीं है, रशिया अपना, अपना वॉर का प्रैक्टिस कर रहा है, ठीक है, बट वो पूरी प्लानिंग में है, बट अभी हुआ नहीं है। बाकी आप न्यूज़ पे मत जाइए, संडे का दिन कल का दिन है, कल के दिन क्या क्या न्यूज़ आती है उसके बाद हम मंडे को दिन देखेंगे निफ्टी गिरेगा बढ़ेगा। बाकी देखिए निफ्टी के अंदर क्या होता है कि जो मिड कैप शेयर होते हैं ना बहुत तेज़ी के साथ गिरते हैं, बट स्लो मूविंग के साथ बढ़ते हैं, ठीक है। बट वहीं दूसरे अपोजिट साइड क्या होता है, लार्ज कैप क्या होता है, बढ़ते तेज़ी से गिरते स्लो है। तो देखिए गिरावट में क्या करना होता है, हमें अच्छे शेयरों के अंदर गिरावट होनी चाहिए, गिरावट में बाय करना चाहिए, डिप एंड बाय का ऑप्शन हमें आना चाहिए हमेशा। अच्छे शेयरों को आपको गिरावट में बाय करना आना चाहिए। और देखिए इस टाइम पे मोस्ट ऑफ द लोगों के पोर्टफोलियो रेडी दिख रहे होंगे, क्योंकि देखिए इम्पैक्ट तो पड़ेगा, बट ये फरवरी का जो मंथ है ना हमारा थोड़ा ऐसे जाने वाला है यूक्रेन की वजह से, यूक्रेन और रशिया के बीच में जो वॉर स्थिति है इसकी वजह से। बाकी आपको पैनिक नहीं होना, देखिए वॉर दो देशों के बीच में होना है, कोई थर्ड वर्ल्ड वॉर नहीं होने वाला है जो भ्रम फैलाया जा रहा है न्यूज़ के द्वारा। तीसरा विश्व युद्ध की वैसा कोई स्थिति नहीं है। न्यूज़ देखेंगे तो आपको स्थिति समझ आएगी, बट न्यूज़ ऐसी न्यूज़ का भ्रम फैलाया जा रहा है हिंदुस्तान में। तो आपको देखिए थोड़ा सा न्यूज़ चाहिए हो तो न्यूज़ चैनल वालों को तेज़ी से उसको डुप्लीकेट करना स्टार्ट कर देते हैं। बाकी ऐसा कोई स्थिति नहीं है, ठीक है। विश्व युद्ध की कोई तैयारी नहीं है, वो आपस में दो देशों की स्थिति बन रही है, वो आपस में निपट लेंगे। देखिए ऐसे तो हमारा पाकिस्तान के साथ भी चलता रहता है, चाइना के साथ भी चलता रहा कभी कभी, तो ऐसे तो हमारे साथ चलता रहा। जब भी हमारे ट्रेडिंग जो हमारा मार्केट है इतना डगमगा नहीं, हमारे, हमारी इकोनॉमी इतनी डगमगाई नहीं है, तो ऐसा क्या हो रहा है। देखिए डाउ, डाउ जोन्स जो गिर रहा है, देखिए अमेरिका इंटरफेयर कर रहा है उन दोनों के बीच में, तो अमेरिका इंटरफेयर कर रहा है इसलिए डाउ के अंदर इंपैक्ट देखने को मिल रहा है, क्योंकि वहाँ के जो इन्वेस्टर है, जो लोग हैं, वो समझ रहे हैं कि अगर अमेरिका इंटरफेयर करेगा तो उनके लिए थोड़ा स्थिति पैनिक बन सकती है। मैं हिंदुस्तान का भी इंटरफेयर कर ही नहीं रहा, तो पैनिक स्थिति हिंदुस्तान के लिए बन क्यों रही है, क्योंकि हम लोग फॉलो करते हैं अमेरिका को। अमेरिका का बाजार गिरा तो हमारा बाजार ऑटोमेटिक गिरना स्टार्ट कर देता है। बट आपको क्या करना है, इस गिरते बाजार में हमें ऑप्शन देखना है कहाँ अच्छे शेयरों के अंदर मूवमेंट मिलेगा, क्योंकि देखिए जब भी बाजार अच्छे पॉजिटिव टेरिटरी में चलेंगे तो उन्हीं शेयरों के अंदर तेजी देखने को मिलेगी जो अच्छे शेयर होंगे, ठीक है। मिड कैप के अंदर अच्छे से खासी गिरावट देखने को मिल रही है लास्ट तीन दिन से, वो वॉर की स्थिति की वजह से। बाकी अब मेरा मानना है कि देखिए आप वॉर को अवॉइड करिए, अच्छे शेयरों के अंदर बाय करिए, डिप एंड बाय का ऑप्शन रखिए, कैपिटल ग्रो करेंगे डेफिनेटली। इन इस बीच में आपको अच्छे सा कैपिटल बना सकते हैं आप अच्छे सारे अच्छे अच्छे शेयरों के अंदर, ठीक है। तो हम लोग फिनोलेक्स के चार्ट पे चर्चा करेंगे। तो बेसिकली फिनोलेक्स के बारे में देखिए मेरा व्यू होता है, कभी भी जब चार्ट पे कोई मूवमेंट दिखता है या तेजी का गिरावट का, तो मैं आपको इंडिकेट करता हूँ, ठीक है। मेरा मानना है कि भाई आप मेरे चैनल के साथ जुड़े हो तो आपको अवेयर करना हर चीज़ों से जितना मेरे से हो सकता है। तो चलिए फिनोलेक्स इंडस्ट्री लिमिटेड के बारे में बात करता हूँ। Finolex industry basically piping sector के अंदर है, पाइप बनाते, पाइप मैन्युफैक्चर करती है, और फिनोलेक्स एक ब्रांड है, चालीस साल से कंट्रीब्यूशन कर रही है हिंदुस्तान के लिए।
तो आप देख सकते हैं प्लम्बिंग के जो भी काम काम होता है और सैनिटरी पाइप्स के अंदर, फिटिंग विटिंग के अंदर उनका सॉल्यूशन ये लोग प्रोवाइड करते हैं, इनका मैन्युफैक्चर ये लोग करते हैं। आप देख सकते हैं इस तरह के पाइपिंग हो गए और एग्रीकल्चर में जो यूज़ होते हैं उस तरह के ये पाइपिंग का भी मैन्युफैक्चर ये लोग करते हैं। ठीक है, अब यहाँ से कैसा रहने वाला है इसका ओवरव्यू वो समझाएंगे थोड़ी देर में। तो चलिए चलते हैं इसका फ्राइडे के दिन सर ट्रेडिंग व्यू कैसा रहा वो समझता है। तो देखिए फ्राइडे के दिन ही हमारे को मोटा मोटा ढाई परसेंट गिरावट के साथ ये बंद हुआ। ओपन होता है एक सौ चौंसठ रुपये पे, हाई मारा एक सौ चौंसठ रुपये पिचासी पैसे का, लो मारा एक सौ उनसठ रुपये पचानवे पैसे का। फिफ्टी टू हाई है इसका दो सौ चौवालीस पचास पैसे का, फिफ्टी टू लो है इसका एक सौ बीस रुपये का। पाँच दिन के अंदर इसने अभी तक हमारे को तीन परसेंट रिटर्न दिया माइनस में। वन मंथ के अंदर इसने सत्रह परसेंट, साढ़े सत्रह परसेंट रिटर्न दिया हमारे को माइनस में। सिक्स मंथ के अंदर अभी तक तीन परसेंट रिटर्न दिया माइनस में। ईयर टू डेट के अंदर तो इसने अभी हमारे को साढ़े बाईस परसेंट रिटर्न दिया हमारे को माइनस में। अब इसका थोड़ा सा ओवरव्यू करेंगे हम लोग इसका क्वार्टर थ्री रिजल्ट का भी और वैसे भी। तो देखिए फिनोलेक्स इंडस्ट्री लिमिटेड आपको Nse Bse दोनों पर रजिस्टर्ड है। इसका आज की डेट में मार्केट कैप है नौ हज़ार नौ सौ बासठ करोड़ रुपए का। स्टॉक पी चल रहा है इसका इलेवन पॉइंट सिक्स का, रिटर्न आर ओ सी इसका चल रहा है थर्टी फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट का। बुक वैल्यू इसके चौवन रुपये चार पैसे की है। रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका अट्ठाईस पॉइंट नौ परसेंट का और डिविडेंड अभी कंपनी ने अभी तक दिया है आपको वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट का। फेस वैल्यू इसका दो रुपये का है। देखिए कंपनी ने अपना कर्जा खत्म किया, कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री हो गई। कंपनी क्वार्टर क्वार्टर में रिजल्ट अच्छे दे रही। कंपनी ने कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ मेंटेन रखी है पाँच साल की पच्चीस पॉइंट बानवे परसेंट के हिसाब से और कंपनी ने अपना हेल्दी डिविडेंड पे आउट भी मेंटेन रखा है थर्टी फाइव पॉइंट नाइन्टी फाइव परसेंट के हिसाब से। ठीक है, तो काफ़ी चीज़ें ऐसे में पॉजिटिव देखने को मिल रही हैं। बट देखिए क्या होता है जब क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया तो रिजल्ट के बाद इसमें अच्छी खासी गिरावट देखने को, रिजल्ट खराब आया तो इस वजह से इसमें गिरावट देखने को मिली थी। अब देखिए खराब ज़्यादा भी नहीं आया था रिजल्ट, थोड़ा ऊपर नीचे मिला जुला था, बट पैनिक हो जाता थोड़े से उसमें। देखिए क्या हुआ था, क्वार्टर थ्री में इसके रिजल्ट आई थी दिसंबर क्वार्टर थ्री दो हज़ार इक्कीस के अंदर एक हज़ार पाँच करोड़ रुपए की इसकी सेल आई थी टोटल और इनका एक्सपेंस हुआ था सात सौ तिरसठ करोड़ रुपए का, तो ऑपरेशन प्रॉफिट आया था इनको दो सौ बयालीस करोड़ रुपए का और नेट प्रॉफिट था इनका एक सौ अठहत्तर करोड़ रुपए का, तो ईपीएस था इनका टू पॉइंट सत्तासी का। अब देखिए लास्ट क्वार्टर इनकी सेल थी एक सौ एक हज़ार तिरासी करोड़ से घट के एक हज़ार पाँच करोड़ हुई और ऑपरेशन प्रॉफिट इनका तीन सौ एक करोड़ था, वो घट के हुआ दो सौ बयालीस करोड़ हुआ था और नेट प्रॉफिट इनका दो सौ पैंतीस से घट के एक सौ अठहत्तर हुआ अठहत्तर हुआ था और ईपीएस भी हमारा थ्री पॉइंट नाइन्टी सेवन से घट के टू पॉइंट एटी सेवन हुआ था। तो आप देख सकते हैं सेल्स में भी कमी देखने को मिली हमें, नेट प्रॉफिट में भी कमी देखने को मिली, ऑपरेशन प्रॉफिट और ईपीएस में भी हमें कमी देखने को मिली ईयर ईयर वाई और क्वार्टर क्वार्टर वाई। अब लास्ट ईयर से कंपेयर करें, लास्ट ईयर सेल थी एक हज़ार छियासठ करोड़, वो घट के हुई एक हज़ार पाँच करोड़ रुपए की और ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा था तीन सौ छियालीस करोड़, वो घट के हुआ दो सौ बयालीस करोड़ रुपए का और नेट प्रॉफिट हमारा था दो सौ छप्पन, वो घट के हुआ एक सौ अठहत्तर हुआ और ईपीएस हमारा फोर पॉइंट ट्वेल्व से घट के टू पॉइंट एट्टी सेवन। तो आप देख सकते हैं यानी मोटा मोटा हमारे को ईपीएस में भी कमी देखने को मिली, ये रिवर क्वार्टर क्वार्टर ऑपरेशन प्रॉफिट में हमें ये रिवर क्वार्टर क्वार्टर में घटत देखने को मिली, तो इसलिए इसके अंदर मूवमेंट और गिरावट के देखने को मिले थे। अब देखते हैं इसका रिजल्ट कब आया था, वो देखते हैं सबसे पहले। देखिए रिजल्ट तो इसका क्वार्टर क्वार्टर ये रिवर प्रॉफिट सेल में थोड़ी बहुत कमी थी, बट रिजल्ट तो रिजल्ट खराब था, यानी कि प्रॉफिट था मुनाफा कम हुआ था, तो 25 जनवरी को आया था, इसलिए एक मंथ से लगातार गिर रहा शेयर। अब पहले इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं हम लोग इसकी। देखिए प्रमोटर की होल्डिंग है सेम है लास्ट क्वार्टर भी, इस क्वार्टर में बावन पॉइंट सैंतालीस, और एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, आप देख सकते हैं। लास्ट क्वार्टर एफ I की होल्डिंग थी फोर पॉइंट थर्टी वन से बढ़ के five point forty seven seventy four हो गई है, और डी I की होल्डिंग टेन पॉइंट सिक्सटी सेवन से घट के नाइन पॉइंट एट्टी फोर हो गई है, और पब्लिक की होल्डिंग इकतीस पॉइंट इकसठ हो गई है, और अदर की होल्डिंग जीरो पॉइंट चौंतीस है। अब देखिए इसके अंदर देखिए जो रिजल्ट आया था वो तो आया था पच्चीस। अब इसके चार्ट पे चलता है सबसे पहले हम, तो हमने वीकली चार्ट ओपन कर रखा था, तो वीकली चार्ट पे ना बाबर एक रेजिस्टेंस सपोर्ट लगा हुआ था ये एक सौ चौहत्तर के आसपास, तो वो ब्रेक हुआ, उसके बाद से अच्छी खासी गिरावट है, बट अभी भी देखिए यहाँ पे एक सपोर्ट है एक सौ साठ के ऊपर पे। अगर ये मंडे के दिन एक सौ साठ का लेवल ब्रेक करता है तो आप देखिए दूसरी सपोर्ट हमें वीकली चार्ट पे देखने को मिल रही है, हमारे को मिल रही है एक सौ अट्ठाईस एक सौ तीस के आसपास, ठीक है। तो ये सपोर्ट देखने को मिल रही है। और शेयर देखिए अपने, अब देखिए एम एस सी डी भी पूरा डाउनफॉल दिखा रहा है और आर एस आई भी हमें पूरा डाउनफॉल दिखा रहा है। अब थोड़ा हम वीकली चार्ट डेली चार्ट देख लेते हैं हम लोग। तो डेली चार्ट पे देखेंगे आप तो हमारा रिजल्ट आया था क्वार्टर थ्री का पच्चीस तारीख को, तो पच्चीस जनवरी को हमारा रिजल्ट आया था, आप देख सकते हैं। पच्चीस तारीख को देखिए मूवमेंट बना था तेजी का, फिर वहाँ से अच्छी खासी गिरावट हुई। तो ये देखिए गिरावट एक सपोर्ट देखने को मिल रहा था हमें बाबर, ये देखिए डेली चार्ट पे एक सपोर्ट था एक सौ सत्तर के आसपास। देखिए यहाँ पे एक बार एक सौ सत्तर पे सपोर्ट लेके फिर से उठने की कोशिश करा, बट अब एक सौ साठ के सपोर्ट पे आ चुका है। यहाँ पे देखिए ये सपोर्ट लगा हुआ डेली चार्ट पे एक सौ साठ के आसपास। अगर ये एक सौ चौवन का लेवल तोड़ देता मंडे के दिन तो इसमें जल्दी आपको एक सौ तीस के आसपास भी देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि देखिए आप शेयर अपने नीचे की तरफ पूरा डाउनफॉल की तरफ दिख रहा है, लोअर टॉप जाने को तैयार बैठा है। आप देख सकते हैं शेयर अपने टू हंड्रेड और वन फिफ्टी और हंड्रेड और ट्वेंटी वन डे के, ट्वेंटी वन डेज के एवरेज मूविंग के नीचे ट्रेड कर रहा है। और पूरा देखिए आरएसआई भी हमारा तीस के नीचे जाने को तैयार बैठा था, ओवर सेल वॉट जोन में जाने को तैयार है। अब शेयर के अंदर मूवमेंट और गिरावट देखने को मिलेंगे। अगर ये एक सौ साठ के लेवल को होल्ड कर गया, उसके बाद एक सौ चौवन के लेवल के पास आकर इसने इस, इस लेवल पे इसने सपोर्ट ले लिया तो ये उठ जाएगा। अगर ये यहाँ पे सपोर्ट ले लेता है एक सौ चौवन के लेवल पे, यहाँ देखिए करेक्शन है अच्छी खासी, यहाँ पे सपोर्ट लेता है तो दूसरे करेक्शन हमें सपोर्ट दिख रही है एक सौ तीस एक सौ पच्चीस के आसपास। तो अगर एक सौ चौवन का लेवल होल्ड कर जाता तो आपको क्या करना है, यहाँ से फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। अगर एक सौ चौवन के बाद एक सौ साठ के आसपास क्लोज करता तो हम फ्रेश बाइंग करेंगे, अदरवाइज जब एक सौ तीस एक सौ अपने फिफ्टी टू लो के आसपास आएगा जब इसमें हम फ्रेश बाइंग करेंगे।
अगर अभी आपके पास है तो इसे होल्ड करना होल्ड करिए, बट इसमें गिरावट मंडे के दिन डेफिनेटली होने वाली है। यहाँ से शेयर फिर से गिरने को तैयार बैठा हुआ है। चार्ट पे नीट क्लीन ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, गिरावट के तेजी के इंडिकेशन दिख रहे हैं। यहाँ से गिरावट होगी तो यहाँ से आपको एक सौ चौवन के लेवल को सपोर्ट करता ठीक है, नहीं तो फिर 130 के लेवल आपको जल्दी देखने को मिलेंगे। यहाँ से गिरावट दमखम एक अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है, क्योंकि चार्ट पे सारे ब्रेक सारे लेवल ब्रेक कर चुका है और अपने शेयर एक अच्छे लेवल अच्छे गिरावट की तरफ संकेत कर रहा है। ये देख सकते हैं आप, अच्छा एक लोअर टॉप बॉटम फिर से बन चुका है चार्ट पे, तो और गिरावट देने को तैयार है। मेरा मानना है अगर आपके पास है तो इसे होल्ड करना तो होल्ड करिए, बट अवॉइड करिए तो इसे निकल जाइए तो निकल जाइए। जल्दी 130 के लेवल पे आने को तैयार है शेयर के अंदर। यहाँ से कोई सपोर्ट नहीं दिख रहा है। अगर ये कल के दिन मंडे के दिन 160 के लेवल को तोड़ देता तो एक सौ चौवन के लेवल पर अगर इन्हें होल्ड कर तो कर लिया, अगर एक सौ चौवन का लेवल तोड़ा 150 के आसपास भी आ गया तो आप फिर इसमें 130 के लेवल आपको जल्दी देखने को मिलेंगे। और यूक्रेन और रस के बीच में ट्रेड वॉर चल रहा है, उसकी स्थिति को देख के मंडे को दिन हम संडे के दिन फिर एक सौ कॉल लेंगे, इस वॉर के ऊपर पूरा एनालाइज करेंगे, उसके बाद बताएंगे मंडे के दिन से ट्रेडिंग व्यू कैसे रहने वाला। बट इस शेयर के अंदर मूवमेंट है गिरावट के, तो गिरावट इसमें डेफिनेटली होगी, क्योंकि इसमें चार्ट में अच्छी खासी अच्छी खासी सपोर्ट ब्रेकआउट होने को तैयार बैठे हैं और सपोर्ट ब्रेक हो रही है सारे के सारे, तो इसमें और तेजी देखने को मिलेगी गिरावट की तरफ। तो आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.